आज IDBI में काफी गिरावट आई है, क्यों गिरा और क्या है लेटेस्ट न्यूज IDBI के लिए, आइए चलकर समझते हैं। गवर्नमेंट ने अपने डायरेक्टर्स नॉमिनेट करने की बात शुरू कर दी है। देखिए, गवर्नमेंट का हिस्सा है तो डोमिनेट कर सकते हैं। दोनों में पंजाब नेशनल बैंक और IDBI बैंक में यहां पर एक डायरेक्टर लगाया जाएगा। Pankaj Sharma has been nominated for through a notification यहां पर 11 अप्रैल के लिए, जो state owned PNB in regulatory filing, और यहां पर IDBI के लिए भी नेम बहुत जल्दी अनाउंस किया जाएगा। इनका डाइवेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव है करंट ईयर में कंप्लीट करना गवर्नमेंट को। ये कई गुड ऑप्शन बन सकते हैं इनके पास में, पर आरबीआई की गाइडलाइन एक चैलेंजिंग पोजीशन बन रही है क्योंकि यहां पर प्रमोटर की होल्डिंग काफी ज्यादा रहेगी। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को रिक्वेस्ट किया है कि नॉर्मलाइजेशन कर दिया जाए, कुछ टाइम के लिए उनको एक्सटेंशन दे दिया जाए, रादर देन दो महीने दो साल के अंदर उनको हो सकता है चार साल का टर्म दिया जाए। तो ये एक फ्लोटिंग नॉर्म कर सकते हैं। यहां पर IDBI बैंक ने कहा है, उनके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने अप्रूव कर दिया है 8000 करोड़ रुपए का यहां पर बॉन्ड के रूप में लोन निकालना। तो 81 बॉन्ड 3000 करोड़ के लिए ये सीनियर इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड के रूप में निकालेंगे, जो कि एक अच्छी बात होगी, इनको फंड्स मिलेगा। अब देखिए, तीन चीजें हुई हैं यहां पर जो आपको समझाना चाहते हैं। सबसे पहले जो करंट मार्केट में गिरावट आई है, मार्केट पूरा का पूरा गिरा हुआ है अभी यहां पर दो रीजन की वजह से। एक तो इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा है, इन्फ्लेशन ज्यादा होने की वजह से सब जगह पर बहुत ज़्यादा चैलेंजेस हो रहे हैं फूड को प्रोक्योर करने के लिए, गवर्नमेंट को भी और पब्लिक को भी, जिसकी वजह से यहाँ पर इंटरेस्ट रेट को कम किया जाएगा और इंटरेस्ट रेट को बढ़ाया जाएगा। फेड ने जो ऑलमोस्ट जीरो लेवल के रेट रखे थे वो अब बढ़ाने शुरू होंगे। इसका इंपैक्ट Stock market पर होगा, जो इनको स्टॉक को, बैंकिंग सेक्टर को थोड़ा सा नीचे गिराएगा। हमारे हिसाब से ये गिरेगा तो बट बाउंस भी होगा। अच्छा, ये आपको एक अपॉर्चुनिटी है नीचे के लेवल पर। सपोर्ट लेवल क्या होंगे वो टेक्निकल माध्यम से बता सकते हैं। आइए देखिए, आज का भाव पैंतालीस रुपए पिछहत्तर पैसे के आसपास है, करीब 3% गिरा है ये स्टॉक। अगर इसको वीकली चार्ट पर देखें तो जो इसका एक सपोर्ट है, अगर चालीस रुपए के आसपास इसने सपोर्ट तोड़ा, क्योंकि जो कई बार इसने रेजिस्टेंस की तरह से काम किया था, अब वो सपोर्ट की तरह से काम कर रहा है। अगर ये टूटता है तो फिर ये स्टॉक अपने प्रीवियस लो की तरफ जाएगा जो कि 27 है। ये बात समझिए, थोड़ा सा चैलेंज बन सकता है इस स्टॉक में अगर इसने 40 का लेवल तोड़ा। 40 का लेवल तोड़ने के साथ ही अगला मेजर सपोर्ट जो है 27 के पास रहेगा यहां पर। अब अगर हम आगे बात करें कि इसका मैकडी अगर मूविंग एवरेज देखा जाए, 50 डे मूविंग एवरेज 45 के आसपास है। अगर इसने इसको तोड़ के नीचे गिरा तो ये चैलेंज बन सकता है। देखिए, अप्रैल के शुरू के महीने में काफी अच्छा बाउंस बैक आया था स्टॉक के प्राइस में, बयालीस रुपए से बढ़कर सीधा पचास रुपए चला गया था, बट अब वापस रिट्रेस करने लगा है, जो इसके लिए एक चैलेंजिंग पोजीशन बना सकता है। आगे फर्दर गिरेगा अगर 45 के नीचे गिरता है, क्योंकि 45 50 डे सपोर्ट है। अगर हम बात करें बुलिंजर बैंड से बाहर निकल के वापस आना एक हेल्दी साइन है, बट अगर ये इंटरनेशनल मार्केट में भी प्रेशर आया तो ये एक बार इसने 45 का लेवल तोड़ा तो फिर 41 की तरफ अग्रिम होगा। बुलिंजर बैंड ये बात बता रहे हैं इसको। आरएसआई का लेवल 43 सपोर्ट है यहां पर सुपर ट्रेंड का, 51 का आरएसआई का लेवल एक परफेक्ट न्यूट्रल जोन में कहलाता है। देखिए मैकडी ने बाय सिग्नल जनरेट करके रखा था यहां पर 11 मार्च से, बट अब थोड़ा सा रुझान नीचे को है। इंटरेस्टिंग होगा, क्या ये इसको क्रॉस ओवर करके सेल सिग्नल देगा कि ये इसको होल्ड रखेगा। यहां पर मैकडी सबसे पहले सेल सिग्नल जनरेट कर सकता है सारे पैरामीटर के कंपैरिजन में। अगर हमारी ट्रेड्स को कॉपी करना है तो हमारा 299 का पैकेज ले सकते हैं। प्लीज कंसल्ट फाइनेंशियल एडवाइजर। जय हिंद, जय भारत।